नमस्कार, आज के वीडियो में हम फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में Gowning क्यों इम्पोर्टेंट है उसके बारे में बात करेंगे। तो हम सब जानते हैं कि जब फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में काम करना होता है तो हमको गाउन करना ज़रूरी है। तो गाउन कर, कर, करना ज़रूरी क्यों है, चलो समझते हैं। तो Pharma प्लांट के अंदर जिस एरिया में काम काम करते हैं वो एरिया क्लासीफाइड एरिया होता है। क्लासीफाइड एरिया मीन्स कि वो क्लीन एरिया होता है, उसका एक स्पेसिफिक क्लास होता है, जैसे grade A, grade B, grade C, grade D और C N C. C N C means control but non classified, जहाँ पे टेम्परेचर कंट्रोल होता है। तो ये जो क्लासीफाइड एरिया होता है, अगर उसमें हमको जाना है काम करने के लिए तो हमको गाउन करके जाना है। रीज़न, जो एरिया डिज़ाइंड है उसमें कंटामिनेशन कहाँ से आ सकता है। जो एरिया डिज़ाइंड होता है वो ऐसे डिज़ाइंड होता है कि वो अपना क्लीनिंग खुद मेंटेन रखता है। उसमें हेपा फिल्टर्स लगे हुए होते हैं, उसकी एयर सर्कुलेट होती रहती है और एयर सर्कुलेशन से वो फिल्टर होती रहती है। तो कंटामिनेशन कहाँ से आ सकता है? सबसे बड़ा कंटामिनेशन आता है जो भी पर्सनस अंदर जाते हैं, जो भी एम्प्लॉयज़ अंदर जाते हैं, जो ऑपरेटर सुपरवाइजर अंदर जाते हैं, वहाँ से वो कंटामिनेशन सबसे ज़्यादा आता है। तो ये जो पर्सनल कंटामिनेशन है वो एरिया में ना जाए उसके लिए क्या कर सकते हैं? तो उसके लिए ही हम क्या करते हैं, हम Gowning करते हैं। तो Gowning क्यों इम्पोर्टेंट है? जो हमारा बॉडी है, जो हमारे बाल है, हमारा स्किन है, हमारा आंखें है, जो हमारा फेस का पार्ट है, जो हमारा हाथ, जो ओपन स्किन है, इसमें से बहुत सारे पार्टिकल एवरी मिनट जनरेट होते रहते हैं और वो श्रेड होते रहते हैं। हमारे डेड स्किन के स्केल, हमारे बाल, ये सब झड़ते रहते हैं। वो हमको पता नहीं रहता है, हमको पता नहीं चलता है रूटीनली, लेकिन वो निकलते रहते हैं, वो झड़ते रहते हैं। और उसमें बहुत सारा माइक्रोबियल कंटामिनेशन होता है, बहुत सारे Bacteria होते हैं। तो अगर हम ओपन स्किन के साथ, ओपन फेस के साथ, ओपन हेयर के साथ अगर क्लासीफाइड एरिया में जाते हैं तो ये सारा कंटामिनेशन क्लासीफाइड एरिया में जाएगा और उससे क्या होगा, हमारे एरिया के अंदर माइक्रोबियल कंटामिनेशन आएगा, हमारे उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ आएगा। जो एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग करते हैं microbiology वाले, जो प्लेट एक्सपोज करते हैं, जो एक्टिव एयर सैम्पलिंग करते हैं, उसमें बहुत सारा ग्रोथ मिलेगा। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए Gowning करना ज़रूरी है। तो Gowning में हम क्या-क्या करते हैं? Gowning के अगर हमको ग्रेड सी में जाना है एग्जाम्पल के लिए, तो सबसे पहले तो क्या करते हैं कि जब हम घर से ऑफिस आते हैं, घर से Company पे आते हैं, तो सबसे पहले तो हम घर के जो अपने हम कपड़े पहन के आए उसको चेंज रूम में चेंज करके Company के फैक्ट्री वेयर पहनते हैं या फैक्ट्री गारमेंट पहनते हैं। वो जो ये फैक्ट्री गारमेंट है वो आप सभी एरिया में, ऑफिस में, एडमिन ब्लॉक में ये फैक्ट्री के गारमेंट पहन के घूमते हो, जैसा आपका फैक्ट्री का डिज़ाइन है। तो आपको घर के कपड़े पहन के नहीं घूमना है, जो सी एन सी एरिया है उसमें फैक्ट्री गारमेंट पहन के आपको घूमना है। बट अब अगर आपको ग्रेड सी एरिया में जाना है या ग्रेड बी एरिया में जाना है तो क्या करना पड़ेगा? तो उसके लिए ये फैक्ट्री गारमेंट के भी ऊपर एक और गारमेंट आता है, या फिर ये फैक्ट्री गारमेंट को निकाल के दूसरा एक क्लीन गारमेंट या स्टराइल गारमेंट पहनना होता है। तो अगर आपको ग्रेड सी में काम करना है तो एक ऊपर ऊपर एक क्लीन गारमेंट आता है, और अगर ग्रेड बी में काम करना है तो स्टराइल गारमेंट होता है। <clears throat> तो ये गारमेंट में होता क्या क्या है? नॉर्मली मास्क, एक हुड होता है या हेड गियर होता है कि जो पूरे सर को ढकता है, एक कवर ऑल होता है जो पूरी की पूरी अपनी बॉडी को ढकता है, और बूटीज़ होती है, बूटीज़ जो हमारे पैर को ढकती है। तो ये गारमेंट हम कहाँ करते हैं? बाहर करते हैं? नहीं, बाहर नहीं करते। नंबर ऑफ चेंज रूम्स होते हैं, और Gowning Practices के हिसाब से या Gowning एसओपी के हिसाब से दो से लेके पाँच चेंज रूम तक हो सकते हैं आपको क्लासीफाइड एरिया में जाने के लिए। तो सबसे पहले चेंज रूम में क्या करते हैं? सबसे पहले चेंज रूम में टिपिकली हम ग्लोव्स पहनते हैं, एक चेंज ओवर बेंच होता है, चेंज ओवर बेंच जो होता है वो dirty side of the room और क्लीन साइड ऑफ रूम को सेपरेट करता है। फिर आपको बूटी पहन के या क्लीन एरिया का शूज़ पहन के चेंज ओवर के बेंच के उस तरफ जाना होता है। उसके बाद हुड, हेड गियर, कवर ऑल ये सब आता है। और दूसरा एक चेंज ओवर बेंच है कि जिसके बाद में आपको क्लीन एरिया का जो बूटी रहेगा या शू कवर रहेगा वो पहन के आपको क्लीन एरिया में जाना पड़ेगा। तो ये Gowning क्यों ज़रूरी है? ये Gowning इसलिए ज़रूरी है कि ये जो हमारे बॉडी से जो भी कंटामिनेशन जनरेट होता है वो कंटामिनेशन को अंदर ही कंटेन करता है, वो ग्रेड बी या ग्रेड सी एरिया में जाने नहीं देता है। ये इसलिए ज़रूरी है कि ये अगर जो कंटामिनेशन अगर ग्रेड सी या ग्रेड डी में चला गया तो एरिया को कंटामिनेट करेगा। तो इसके लिए मुझे Gowning करना ज़रूरी है as a operator, as a supervisor, as a Q A, as a microbiologist, जो हम क्लीन एरिया में या क्लासीफाइड एरिया में जाते हैं। तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारी बॉडी का कंटामिनेशन एरिया में ना जाए, इसीलिए हमको Gowning करना बहुत ज़रूरी है। अब डी गाउन कैसे करना है? Gowning हमने कर लिया, लेकिन डी Gowning भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। नॉर्मली क्या होता है कि जब काम ख़त्म करके बाहर जाते हैं तो बहुत जल्दी जल्दी में ये पूरा गारमेंट जैसे तैसे करके निकाल के फेंक के हम चले जाते हैं। लेकिन ये सही प्रैक्टिस है? ये सही प्रैक्टिस नहीं है। क्यों? जब आपने गाउन किया और आपने एरिया में काम किया तो जो आपने जो भी कंटामिनेशन जनरेट किया था सारा का सारा कंटामिनेशन इनसाइड होता है, गाउन के अंदर होता है। अगर आप गाउन को बराबर नहीं निकालोगे, उसको उल्टा कर दोगे, जो आपका डी Gowning चेंज रूम होता है उसमें अगर आप उसको उल्टा कर दोगे तो जो भी कंटामिनेशन अंदर आपने रिटेन किया था सारा का सारा कंटामिनेशन बाहर आ जाएगा और एरिया वापस से गंदा हो जाएगा। तो जो भी डी गाउन करना है वो भी प्रॉपरली करना है। हेड गियर निकालना तो उसको उल्टा नहीं करना है, ऐसे ही निकालो, उसका जो बीन है उसमें डाल दो। आपको कवर वॉल भी बहुत संभाल के निकालना है, उसको उल्टा नहीं करना है, उसको एज it is आहिस्ता से निकाल के उसको फोल्ड करके उसका जो वॉशिंग के लिए जो बीन होता है उसमें डाल दो। आपकी बूटीज़ भी आप स्लोली निकालो और उसको एक्सपोज ना करते हुए बिन में डाल दो। तो जैसे ही जिस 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 केयरफुल से आप, जिस सावधानी से आप Gowning करते हो उसी सावधानी से आपको डी Gowning भी करना है। रीज़न यही है कि जो कंटामिनेशन अंदर है वो वापस से बाहर ना आ जाए एरिया में और वापस से एरिया में ना चला जाए। अदरवाइज़ क्या होगा, Gowning करने का पूरा जो पर्पज़ है वो पूरा पर्पज़ फेल हो जाएगा। तो मैं आशा रखता हूँ कि ये जो मैंने तीन चार चीज़ें बताई वो आपको ये समझने में हेल्प करेगी कि Gowning डी Gowning क्लासीफाइड एरिया में क्यों ज़रूरी है। Thank you, thank you very much for watching my full video. मेरे साथ बने रहिए।